Hello everyone, welcome to Study Simplified. In this video we are going to discuss about BPSC 66th recruitment. तो BPSC ने अपना 66 Recruitment Notification जारी कर दिया है, जिसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो आया है 562 पोस्ट है। Okay, and exam form fill करने का डेट है 28 सितंबर से 20 अक्टूबर। एंड इस फॉर्म को कौन फिल कर सकता है, तो जिन लोगों ने भी ग्रेजुएशन कर रखा है वो ये फॉर्म को फिल कर सकते हैं। एंड एग्जाम डेट जो टेंटेटिव डेट आया है वो 27 दिसंबर का है। तो चलिए इस नोटिफिकेशन को हम लोग डिटेल में देख लेते हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है वैरायटी, ठीक है, ये 14 तरह के पोस्ट आए हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पद का नाम जो दे रखा है ये 14 तरह के हैं। एंड यहाँ पे जो वेतनमान है आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो मैक्सिमम है लेवल 9 के वैकेंसीज है एंड कुछ लेवल 7 के भी हैं। उसके बाद के कॉलम्स में आरक्षण दे रखा है, जो रिजर्वेशन कैटेगरी है उनके हिसाब से सीट्स डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। जैसे कि अगर हम लोग पहली कैटेगरी को देखें पुलिस उपाधीक्षक, तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 34, जिसमें से 8 seats are reserve for women category, ठीक है। तो इस तरीके से बाकी के भी पोस्ट आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पे देखिएगा मिनिमम एज दे रखा है एंड मैक्सिमम एज भी दे, दे रखा है। तो कुछ पोस्ट के लिए मिनिमम एज 20 ईयर्स है एंड कुछ के लिए 22 ईयर्स है। वहीं पे बात करें हम मैक्सिमम एज की, तो ये 37 ईयर्स फॉर मेन है एंड फॉर वीमेन 40 ईयर्स है of general category. And for reserve category ये प्लस थ्री हो जाएगा, प्लस फाइव हो जाएगा अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं, तो आप एक बार देख लीजिएगा ये जो भी जितने भी पोस्ट हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट मैंने आपको बताया 562 है, जिसमें से 169 post are reserve for women category, ठीक है। ये 562 पोस्ट में ही 169 are reserve for women category. And आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एसडीएम का पोस्ट इस बार नहीं आया है। हाँ, ये बहुत चौंकाने वाली बात है कि एसडीएम का पोस्ट इस बार नहीं आया। देखते हैं आगे क्या होता, हो सकता है वो बाद में ऐड करें, but as of now SDM का कोई भी पोस्ट नहीं आया है, ठीक है। तो हम लोग आगे देख लेते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, तो अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है किसी भी स्ट्रीम से तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। ग्रेजुएशन चाहिए किसी, अ, विश्वविद्यालय से, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से। एंड इस फॉर्म को फिल करना है ऑनलाइन। फिर आप रिजर्वेशन देख लीजिएगा अपने कैटेगरी के हिसाब से कि किस टाइप का रिजर्वेशन मिल रहा है, कितना कितना मिल रहा है। एंड आगे हम बात करें एज लिमिट की, तो मैंने आपको एज लिमिट बताया कि मिनिमम एज जो है वो 20, 21 एंड 22 ईयर्स है अकॉर्डिंग टू द पोस्ट, ठीक है। एंड उसके अलावा मेन की जो, अ, एज है वो है 37 ईयर्स मैक्सिमम एज होनी चाहिए जनरल कैटेगरी की। एंड जो वीमेन कैटेगरी है ऑफ जनरल, उनका होना चाहिए 40 ईयर्स ऑफ एज। इसके अलावा जो भी रिजर्व कैटेगरी के हैं उनका plus two, plus five, plus ten हो जाएगा। तो वो आप देख लीजिएगा, आप जिस कैटेगरी में आते हो उस हिसाब से देख लीजिएगा। मैंने जनरल कैटेगरी का आपको बता दिया, ठीक है। उसके बाद आप देखिएगा अगर आप इंटरेस्टेड हैं बिहार पुलिस सेवा में तो यहाँ पे शारीरिक क्षमता भी एक बार देख लीजिएगा कि कितनी आप लोग को हाइट चाहिए। एंड जो अदर पोस्ट है उनके लिए शारीरिक क्षमता ज़रूरत नहीं है। ये जो पुलिस सेवा है एंड समाधिस्था सेवा है, इसके लिए ही ज़रूरत है शारीरिक क्षमता की, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं फॉर्म फिल करने का जो चार्जेस आएगा, तो जो जनरल कैटेगरी है उनके लिए छः सौ रुपये है एंड जो अदर स्टेट से फॉर्म फिल करेंगे उनके लिए भी छः सौ रुपये है। जबकि जो रिजर्व कैटेगरी से है, एस टी एस सी हो गए, ठीक है, उनके लिए ये एक सौ पचास रुपये में होगा। एंड जो विमेन कैटे वुमेन कैंडिडेट है बिहार की, उनके लिए भी ये फॉर्म डेढ़ सौ रुपये का ही होगा, ठीक है। अदर स्टेट वालों के लिए छः सौ का होगा, चाहे आप कोई भी कैटेगरी से क्यों नहीं बिलोंग करते, क्योंकि जो अदर स्टेट वाले हैं वो जब देंगे एग्ज़ाम तो वो जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे। फिर यहाँ पे जो आपका एग्ज़ाम होगा, आपको तो पता है कि प्री मेंस एंड इंटरव्यू होता है। जो प्री एग्ज़ाम होगा वो टोटल 150 मार्क्स का होगा, दो घंटे का पेपर होगा जिसमें कि 150 मार्क्स होंगे। एंड इसमें जो सब्जेक्ट्स हैं, जो जनरल स्टडीज़ के सब्जेक्ट होते हैं वही है, आप इसको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावे यहाँ पे दे रखा है आपका ऑप्शनल का सब्जेक्ट, तो अगर आप प्री क्वालिफाई कर जाते हैं तो आप मेंस जब लिखेंगे तो आपको एक सब्जेक्ट पता होना चाहिए कि आप किससे ऑप्शनल देना चाहते हैं। तो आपने जिसमें ग्रेजुएशन किया है, चाहे आप जिसमें इंटरेस्टेड हैं, आप वो सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे थर्टी फोर सब्जेक्ट्स दे रखा है, तो आप अपने हिसाब से एक सब्जेक्ट ऑप्शनल के लिए चूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। ये मेंस के एग्जाम के लिए है। इसके अलावे अगर हम देखें तो देखिए यहाँ पे फॉर्म फिल करने का जो डेट है 28 सितंबर से है and the last date is 20 October, ठीक है। तो आप लोग लास्ट डेट का वेट नहीं कीजिएगा, आप लोग जितना जल्दी हो उतना जल्दी फॉर्म फिल कर लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे हम लोग देखें तो कुछ इंपॉर्टेंट एडवाइस दे रखा है। मैं आपको एक बात बता दूँ कि आप अगर सोचेंगे कि लास्ट डे फॉर्म फिल करते हैं तो वो आपका फॉर्म फिल नहीं होगा, because इस फॉर्म को फिल करने के लिए तीन दिन चाहिए। हाँ, this form will be filled in three phase. Three phase में ये फॉर्म फिल होता है। फर्स्ट डे आप रजिस्ट्रेशन कर पाओगे, ठीक है, अगले दिन आप पेमेंट करोगे एंड जो थर्ड डे है उस दिन आप फॉर्म फिल करोगे। तो फॉर्म फिल होता है इसका थ्री फेज में, एक ही दिन रजिस्ट्रेशन एंड पेमेंट नहीं हो सकता। पहले दिन आप रजिस्ट्रेशन करोगे, दूसरे दिन आप पेमेंट करोगे and third day form fill होगा। तो तीन दिन चाहिए, तो आप अपने अकॉर्डिंग ऐसे तीन दिन निकाल के फॉर्म इसका फिल कर लेना, ठीक है। तो चलो इसका जो भी लिंक है मैं शेयर कर दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो आपको डाउट नहीं होना चाहिए। अगर फिर भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो जो भी स्टूडेंट जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, मैं उनको एडवाइस करूँगी कि आप ये फॉर्म फिल कीजिए, एग्जाम दीजिए। अभी से अगर हम देखें तो थ्री मंथ्स है, तो इतना टाइम काफ़ी होता है अगर आप सीरियस कैंडिडेट हैं तो। तो ठीक है, अच्छे से प्रिपेयर कीजिए एंड कोई डाउट होगा तो पूछिएगा। चलिए, thanks for watching.